भारत में अंग्रेजी राज की स्थापना का सबसे पहला दुश परणाम ये हुआ के देश की आर्थिक स्थिती बिगड़ गई भारत की आर्थिक संपत्ती इंग्लेंड जाने लगी यहां के परंपरागत उद्योग धंदे नश्च होने लगे और इंग्लेंड के उद्योग पनपने लगे कच्चा माल इंग्लेंड जाने लगा कच्चे माल का उत्पादन करने वाले किसान, मजदूर, कारिगर और अन्य लोग दिन बदिन अंग्रेजों के बनाए अंधे कानूनों की गिरफ्त में फस्ते चले गए दक्षन बंगाल में नील की खेती करने वाले किसानों में भारी असंतोष भेल चुका था इसका कारण ये था कि नील, चाई और कहवा बागानों का प्रबंद और संचालन अंग्रेजों के हाथ में आ गया था इन बस्तों की इंग्लेंड और यॉर्प के देशों में भारी मांग थी अंग्रेज अफसर किसानों को चावल की बजाए नील की खेती करने के लिए मश्बूर करते हैं इससे गरीब किसानों के लिए पेट भरना भी एक समस्या बन गई मजबूरी में किसान जो नील पैदा करते थे उसे अंग्रेज उत्पादन खर्च से भी कम दामों में खरीदते थे इस तरह किसानों का भारी आर्थिक शोशन होने लगा गरीब किसान कंगाल हो गए उनके लिए पेट भरना एक समस्या बन गई जब अंग्रेजों ने खानून बना कर नील की खेती का उत्पादन अपने अधिकार में ले लिया तो किसानों ने विद्रूह कर दिया उन्होंने लगान देना बंद कर दिया नील के कारखानों और गोदामों में आग लगा दिया इस विद्रूह को दबाने के लिए अंग्रेजों ने निहत्वे किसानों पर बहुत सुल्मधाय ये विद्रूह सन 1869 से 1861 तक चला हलांकि इसके बाद जर्मनी से नील आने लगी थी और किसानों को मुक्ती मिल गई थी सन 1872 और 1873 में पूर्वी बंगाल के धाका, बकरगंज, पबना, बोगरा और अन्य कई जिलों के किसानों ने लगान न देने का आंदूलन शुरू कर दिया ये अन्दूलन भी अंग्रेजी राज की शोषण नीती के खिलाफ एक खुले विद्रूह के रूप पर सामने आया उधर सन 1889 में दक्षण में गोदावरी एजंसी के अंतरगत आदिवासियों ने रमता और गोलकुंडा में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रूह किया था इस आदिवासी विद्रूह का नायक था चंद्रईया विद्रोहियों ने दो पुलिस थानों में आग लगा दी थी इसके बाद चंद्रईया के नित्रत्व में वो आदिवासी चिंतूर गाउं के और बढ़े यहां पुलिस से उनकी जबरदस्त बुढ़ेड हुई आखिर विद्रोही भाग निकले अंग्रेजों ने उनका पीछा किया घायल चंद्रईया को उनके साथ ही उठाकर सुरक्षित स्थान पर ले गए 12 फरवरी 1880 को चंद्रईया की हत्या कर दी गई उसके तमान साथ ही पकड़े गए सारे इलाके में पुलिस ने आदिवासी विद्रोहियों का दमन किया सन 1870 में पूर्णा की सारवजनिक सभाव में न्याय मूर्ती महादेव कोविंद रानाडे ने भारत की आर्थिक स्थिती और गरीबी राष्ट्रिय व्यापार नीती और खर्चीले ब्रिटिश शासन पर तीन व्याठ्थ्यान दिये रानाडे ने कहा था कि अंग्रेजों को उचे और अधिक वेतन वाले स्थान दिये जाते हैं जबके भारतियों के साथ ऐसा नहीं होता भारतियों की योग्यता का ब्रिटिश शासन आदर नहीं करता रानाडे के इन भाषणों को सुनने के लिए एक युबक जाया करता था वासुदेव बलवन्त फड़के वो इन भाषणों से बहुत प्रभावित हुआ उसने निश्चे किया कि वो आजादी के लिए लोगों में नई चेतना का संचार करेगा वासुदेव हरके हर शनिवार और रविवार की छुटी के दिनों में गाउं में जाने लगे गाउंवालों को इकटा करके भाषण देते उनमें राष्टियता की भावना जगाते और बहुत ही सरल भाषा में लोगों को आजादी का मतलब समझाते वो पूना में भी चौक चौक घूंते और ठाली बजा कर लोगों को अपने व्याख्यान की सूचना देते के आज शाम शनिवार बाड़ा के सामने मेरा भाशन होगा अपना देश आजाद होना ही चाहिए उसे आजाद करने के उपायों के बारे में ही मैं विस्तार से कुछ कहूंगा आप जरूर आएं सन 1886 में महराश्ट्र में भयंकर अकाल पड़ा वासुदेव भड़के ने सादू के वेश में अकाल प्रिडित इलाकों का दौरा किया और जो कुछ देखा उससे उनका हुर्दय फटने लगा उन्होंने सूखे हुए कुएं तालाब नदियां देखे पानी और राशन के अभाव में दम तोड़ते इंसानों को देखा मवेश्यों का तो और भी बुरा हाल था उधर ब्रिटिश सरकार के प्रदितली बनकर इसाई मिश्णरी के लोग मौके का फायदा उठा रहे थे वो लोगों से कहते तुम इसाई बन जाओ हम तुमें खाना देंगे यह देखकर वासुदेव फड़के समझ गए कि इस सब के लिए जिम्मेदार है प्रिटिश शासन जिसे उखाड फेंगना ही होगा वासुदेव फड़के के हृदय में विद्रूह की आख सुलक चुकी थी वो लोगों को विद्रूह के लिए तयार करने लगे लेकिन उनका साथ देने के लिए कोई तयार नहीं हुआ वासुदेव फड़के देशी रियासतों के राजाओं से भी मिले और क्रांती के लिए मदद मागी लेकिन निराशा ही हाथ लगी अब वो समझ गए कि सशस्त्र क्रांती के अलावा कोई और रास्ता नहीं है वो जानते थे कि अंग्रेजों से टक्कर लेना आसान नहीं है और इसी लिए शेहर के लोग उनका साथ नहीं दे रहे हैं तबी उन्हें छत्रपती शिवाजी की आदाई जिन्हुने ग्रामवासियों और आदिवासियों की सेना बनाई थी इस तरह वासुदेव फड़के ग्रामवासियों और आदिवासियों को एकटा कर उन्हें लडाई का प्रशिक्षन देने लगे अब वासुदेव के कई युवक मित्र भी उनके दल में आ गए थी दल में शामिल होने वाले प्रत्येक व्यक्ति को दही चूडे से भरा दोना लेकर ततिग्या करनी पड़ती थी कि मैं अपने देश की आजादी के लिए अपना सब कुछ न्योचावर कर दूंगा बीस फरवरी 1889 को महा शिवरात्री के अफसर पर फड़के के 200 क्रांतिकारी साथियों के बैठक हुई और क्रांति की पूरी योजना तैयार के गई फथियार एक खटा करने के लिए धन की ज़रुरत थी और धन के लिए धनी लोगों को निशाना बनाया गया वासुदेव फड़के की गतिविधियों की जानकारी मिलने पर ब्रिटिश सरकार चौकन नहीं हो गई ये भी पता लगा कि इस विद्रोह का नेता है वासुदेव बलवंत फड़के नामक एक युवक उनकी गिरफतारी का काम सौपा गया मेजर डेनियल को उन्होंने वासुदेव के मकान पर च्छापा मारा वासुदेव तो हाथ नहीं आये पर कुछ हथियार जरूर मिले जिससे क्रांती की योजना की जानकारी की लिए मेजर डेनियल ने खोशना की के वासुदेव बलवंत फड़के को गिरफतार कराने वाले को चार हजार रुपए इनाम दिये जाएंगे इसके जवाब में फड़के ने पूना के कलेक्टर सेशन जजज और बंबई के गवर्नर को गिरफतार करने वाले को पांच पांच हजार रुपए इनाम दिने की खुशना की जगा जगा ये पोस्टर चिपका दिये गए उनमें नीचे वासुदेव बलवंत फड़के के हस ताक्षक थे और लिखा था पेश्वाओं का नया मुख्य प्रधान इस पर ब्रिटिर्श सरकार बॉखला उठी उसने फड़के और उनके साथियों को गिरफतार करने के लिए अभियान तेज कर दिया मेजर डेनियल के लिए फड़के चुनाती बन चुके थी कि मेजर डेनियल के जासूसों ने ख़बर दी कि फड़के और उनके साथ री पहाड़ी पर छिपे हुए हैं डेनियल तुरंत सेना लेकर वह पहुंचा और उसमें पहाड़ी खेब हुआ आदिवासियों के सेना नायक दौलत राव नायक ने मेजर डेनियल की सेना से सीधा मुकाबला किया इस मुकाबले में यो तो डेनियल भी खाय हुआ लेकिन दौलत राव नायक मारे गए वासुदेव फड़के को दौलत राव नाईक के शहीद हुने पर गहरा दुख पहुँचा वो उदास हो गए और तीर्थ यात्रा पर निकल पड़े गणगापुर में श्रीदत्य के मंदिर होते हुए अठारा अफ्रेल अठारा सो उनासी को श्री शैल मलिकार जुन के मंदिर में पहुँचे इस समय तक उनमें पुनह आत्मविश्वास चाग चुका था अब वासुदेव फड़के ने रोहिलों से मदद माई दी उनके मुखिया इसमाईल खास मुलाकात की इस समय वो गणगापुर में ही थे उधर मेजर डेनियल को एक हवल्दार ने सूछना थी कि इन दिनों खड़के को गणगापुर में देखा गया है उधर खड़के को भी खबर मिल गई कि मेजर डेनियल आ रहा है बासुदे फड़के तुरंत वहां से निकल पड़े रास्ते में भीमा नदी आई उनका एक साथी मुरेश्वर साथे उनके साथ था फड़के को तेज बुखार था नदी में बाड आई ली थी फिर भी वो नदी में खूदने के लिए तैयार हो गए लेकिन तभी एक मल्ला मिरा साहब उन्हें नदी पार कराने के लिए तैयार हो गया नदी पार करने के बाद तेज बुखार की हालत में ही वासुदेव तीन दिन तक लगातार भागते रहे और पुलिस से बचते रहे आखिर वो बीजापुर जिले के देवनार गुड़ी गाउं के एक बॉध मंदिर में ठहर गए मंदिर में रात के वक्त फढ़के सो रहे थे तभी मेजर डेनियल उनका पता लगाता हुआ वहाँ पहुँच गया और उसे फढ़के को पहचान लिया ये बीस चुलाई अठारा सो उनासी की रात थी उनकी तलवार पर पैर रखकर पिस्टॉल तांदी और बोला आखिर आई गया तुम मेरे कबजे में वासुदेव बलवन फढ़के ने कहा ये तो ठीक है लेकिन तुम मुझे नीन में ही पकर पाए पूना की अदालत दर्शकों से खचाखच भरी हुए थी भीड को संभालने के लिए पुलिस का खास इंतजाम था फिर भी हर व्यक्ति इस महान देश भक्त और प्रांतिकारी के एक बार दर्शन करने के लिए बेचैम था अदालत में उन पर राज द्रू का मुकदमा चलाय कि वासुदेव फड़के ने उपस्थित लोगों को संबोधित करके कहा भारती गड़ तंत्र की स्थापना करना ही मेरी बगावत का मुख्यों देश शिता मुझे उसमें सफलता नहीं मिल पाई लेकिन परमपिता परमेश्वा जानता है कि मैंने जो कुछ भी किया जन हित में ही किया भारतवासियों मेरे भाईयों मुझे से आपको कोई लाब नहीं हुआ मैं लक्ष पूरती में सफल नहीं हो पाया हो सके तुम मुझे मुझे मुआफ कर दीजे इसके बाद अदालत ने अपना फैसला सुनाया और उन्हें आजन्म कारावास की सजा दी फैसला सुनकर फड़के ने कहा दोस्तों इतनी कड़ी सजा हम लोगों को मिली तो है लेकिन भारत के इतिहास में हमारा नाम अमर हो जाएगा जन्वरी 1880 में वासुदेव फड़के को अदन ले जाकर जेल में बंद कर दिया गया यहां उन्हें बहुत यातनाई दी गया आखिर बारा अक्तूबर 1880 को वो जेल से भाग निकले लेकिन उन्हें अदन के रास्ते मालू नहीं थे इसलिए वो रास्ता भटक कर 18 किलोमीटर भागते ही रहे अंत में उन्हें पकड़ लिया गया फड़के दोबारा न भाग पाएं इसके लिए उनके पैरों में बेडियां डाल दी गया और उनको और जाधा सताया जाने लगा आखिर वो क्षाय रोक से बीमार हो गये और 17 फरवरी 1883 को जेल में ही उनका निधन हो गया इतिहासकार लिखते हैं कि वासुदेव बलवंत भड़के का बलिदान इसलिए जादा महत्वकून है क्यूंकि किसी एक व्यक्ति द्वारा इतने बड़े प्रिटिश सामराज्य से टक्तर लेना एक असाधारन बात थी इस समय तक देश की परिस्थिती में काफी बदलाव आया था एक और ब्रिटिश शासक नहीं चाहते थे कि अब 1857 जैसा कोई वित्रोह फिर से हो क्यूंकि इस बार सेना नहीं बलकि जनदा द्वारा विद्रोह किये जाने का डर था इसलिए कुछ अंग्रेज भारतियों के हित्की योजनाय बना रहे थे इन में से एक मुख्य नान था सर एलन ओक्टेवियन ह्यूंग सर्हूं नहीं चाहते थे कि अब लोगों का असंतोश विद्रोह में बदल जाए दूसरी ओर कई धार्मिक और समाज सुधार संबंधी संस्थाएं जैसे आरे समाज प्रार्थना समाज ब्रह्मो समाज आदि अपने अपने ठांसे कारे कर रहे थी इसके साथ ही पढ़े लिखे लोग ये मांग कर रहे थे कि नौक्रियों में भारतियों को लिया जाए और उन्हें जिम्मेदार पदों पर न्यूक्त किया जाए सर ए ओ क्यों अंग्रेज होकर ही स्वतंत्र विजार रखते थे और उन्हें निडर होकर प्रगट करते थे वो सरकारी नौक्री से मुप्त होकर भारतियों और अंग्रेजों के बीच की खाई को भरना चाहते थे उन्होंने एक पत्र में लिखा था हमारे सामराज्य का भाग्य डामाडोल है और किसी भी समय छोटे से बादल का कोई टुकड़ा जिसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं जा रहा है बढ़कर सारे देश पर चाह सकता है और अराजकता तथा विनाश की वर्षा कर सकता है ह्यूम साहब ने देश की सारी स्थिती का अध्यन करने के बाद ब्रिटिश शासन को तीन महत्वपून से फारशें की थे एक तो ये कि सारी जनता के विभिन वर्गों को एक राश्ट्रिता के सूत्र में पिरो दिया जाए दूसरी ये कि सभिक शेत्रों में यानि आध्यात्मिक, नैतिक, सामाजिक, राश्नैतिक शेत्रों में राश्ट्र को फिर से उन्नत बनाया जाए और तीसरे ये कि भारत और इंगलंड के बीच संबंधों को अच्छा बनाया जाए सर ह्योम के विचारों का स्वागत सभी ने किया और ये ज़रूरत महसूस की जाने लगी कि एक ऐसी संस्था का निर्मान होना चाहिए जो भारतियों के हितों की बातों पर विचार करें सन 1884 में ख्यूम साहब ने अपने तीनों विचारों को लेकर भारतिय नेताओं से बातचीत की और इंडियन नैशनल यूनियन की योजना सामने रखी इसका उद्देश्य था वैधानिक उपायां द्वारा अपने हक की मादश्य था